Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आशा करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अपने फेस की स्किन के बारे में। तो जो लोग यहाँ पर अभी चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। उसके बाद हम वीडियो शुरू करेंगे। तो दोस्तों, जब हम देखते हैं कि हमारा फेस बहुत ही ज़्यादा डल होता जा रहा है धीरे धीरे तो हमारे लिए ये बहुत ही ज़्यादा चिंता का विषय बन जाता है। तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि जो आजकल का लाइफस्टाइल है और आजकल का जो बिज़ी शेड्यूल है, इस वजह से हम लोग अपने चेहरे की प्रॉपर तरीके से देखभाल नहीं कर पाते हैं। तो जिस वजह से हमारे फेस का ग्लो धीरे धीरे कम होता जा रहा है तो इस ग्लो को बरकरार रखने के लिए मैं आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ। तो गाइज़, ये होम रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे आपके बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएँगी फेस में, जितने भी आपके पिगमेंटेशन है, लाइक आपकी टैनिंग फेस पे हो रही है और आपके फेस पे झाइयाँ होती हैं तो उसको रिमूव करने में ये हेल्प करेगी। तो आप इस रेमेडी को वीक में एक से दो बार यूज़ कर सकते हो और आप यूज़ करने के बाद आपको खुद अपने फेस पे चेंजेस नज़र आएँगे। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से हम इसको बनाएँगे और किस तरीके से फिर हम इसका यूज़ करेंगे।
तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिया है एकदम लाल सा टमाटर और मैंने यहाँ पर इसको वॉश कर लिया है। तो ये बहुत आसानी से सबके किचन में अवेलेबल होता है। तो यहाँ पर जो टमाटर की साइड है, जैसे हम सब्ज़ी के लिए काटते हैं वैसे हमें नहीं काटना है। यहाँ पर हमें टमाटर को ऐसे बीच से काटना है। बीच से कट करने के बाद यहाँ पर मैं टमाटर के बीच में हल्का हल्का सा चाकू से कट लगाऊँगी ताकि यहाँ पर जो टमाटर के बीच का पल्प है वो हमें मिल जाए। तो दोस्तों, टमाटर का अपने आप में बहुत बड़ा गुण होता है। इसमें लाइकोपिन होता है और ये आपकी स्किन की डेड सेल्स हटाने, स्किन पोर्स को डीप क्लीन करने और स्किन को ब्लीच करने का काम करता है। तो अब यहाँ पर मैंने एक कटोरी में करीबन दो बड़े चम्मच टमाटर का पल्प और रस ले लिया है। पल्प लेने के बाद जो टमाटर का भाग हमारे पास बच जाएगा उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसका यूज़ हम आगे करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर ऐड किया है हाफ़ टेबल स्पून हल्दी। तो हल्दी मैंने घर की कुटी हुई यूज़ की है, तो अगर घर की कुटी हुई हल्दी अगर हम यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और हल्दी एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट कंपाउंड है जो ब्लैक स्पॉट, दाग धब्बे और हाइपर पिगमेंटेशन को कम कर सकता है। और हल्दी में मौजूद जो एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं वो हमारी त्वचा को बहुत निखर के लेके आता है। और उसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी हाफ़ नींबू का रस। तो नींबू में विटामिन सी पाया जाता है और नींबू का इस्तेमाल करने से ये हमारे चेहरे पे ग्लो लाने में मदद करता है। उसके बाद मैंने ऐड किया यहाँ पर एक स्पून शहद। तो स्किन को नेचुरली एक्सफोलिएट करने के लिए शहद बेहद फ़ायदेमंद होता है और चेहरे की जो स्किन है उसको मुलायम रखने के लिए भी शहद बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है और इसके अलावा ये स्किन को भी मॉइस्चराइज रखता है।
यहाँ पर हमारा 50 परसेंट पेस्ट बन के रेडी हो गया है, लेकिन अभी हमें इसमें एक और इंग्रेडिएंट ऐड करना है, वो है बेसन। तो यहाँ पर मैंने टू स्पून के करीब बेसन लिया है। तो गाइज़ यहाँ पर बेसन का यूज़ करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। बेसन स्किन को साफ़ करने के लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। बेसन स्किन में मतलब पूरा डीप क्लींजिंग करता है और बेसन चेहरे पर लगाने से पिंपल्स की शिकायत भी दूर हो जाती है। और यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और एक पेस्ट तैयार कर लिया है। तो ये बहुत अच्छा यहाँ पर पेस्ट बन के रेडी है और अब मैं इस पेस्ट को अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर अपना फेस वॉश कर लिया है दोस्तों, वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा डर्ट होती है तो उसको निकालना पहले ज़रूरी है। उसके बाद हम ये पेस्ट अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है। आप लोगों के पास अगर ब्रश हो तो आप ब्रश की हेल्प से कर सकते हैं। मैंने तो अपनी फिंगर की हेल्प से यहाँ पर पूरा लगा दिया है तो थोड़ा सा मेरी आइज़ पे भी लग गया है तो आप लोग प्लीज़ अवॉइड करना कि आइज़ पे ना लगे, आइज़ से थोड़ा सा बचा के रखना। और अब 20 मिनट के लिए मैं इसे फेस पे छोड़ूँगी और फिर 20 मिनट बाद मिलती हूँ आपसे। तो यहाँ पर 20 मिनट हो गए हैं और मेरा जो फेस पे पेस्ट लगाया था वो ड्राई हो चुका है। उसके बाद जो यहाँ पर टमाटर का जो बचा हुआ पार्ट था वो मैंने यूज़ कर लिया है। तो इसको मैं दो मिनट तक अपने फेस पे स्क्रब करूँगी, जिससे कि मेरे फेस में और ज़्यादा चमक बनी रहे। स्क्रब करने से आपकी जो डेड स्किन सेल्स हैं वो निकल जाती हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पर दो मिनट के लिए स्क्रब कर रही हूँ। और यहाँ पर मेरी स्क्रबिंग बहुत अच्छे से हो चुकी है। उसके बाद मैंने यहाँ पर हल्के गुनगुने पानी से फेस को वॉश कर दिया है और फिर मैंने टॉवल की हेल्प से अपने फेस को ड्राई कर लिया है।
तो गाइस ये थी आज की मेरी होम रेमेडी। अगर आप लोगों को पसंद आई हो और अगर आप लोग यूज़ करेंगे तो प्लीज़ मेरे साथ आप लोग कमेंट ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर इससे पहले किसी ने भी ये रेमेडी यूज़ की हो तो प्लीज़ आप लोग अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Bye bye.